What is up, what is up guys, welcome to the channel. Altcoins की बात करते हैं। मार्केट जो है ओवरऑल मार्केट पॉजिटिव है अगर देखा जाए तो, हालांकि हम मैंने सुबह वाले वीडियो में मेंशन किया था रेजिस्टेंस जोन में है, बट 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 यहाँ पे आज हमें थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग जो है देखने को मिल गई है काफ़ी सारे कॉइन्स में। जिलिका जो काफ़ी दिनों से उड़ के दौड़ रहा था उसमें थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग हमें यहाँ पे देखने को मिला। बट अपन बात करते हैं उन कॉइन्स की जो कॉइन्स एटलीस्ट मैं अभी ट्रैक कर रहा हूँ, अभी घुस नहीं रहा हूँ for the next dump whenever it comes. तो आपको पता ही अपन डंप में एंटर करते हैं और पंप में अपन डंप का वेट करते हैं प्रॉफिट बुकिंग करके। तो यहाँ पे वेट कर रहा हूँ अगले डंप का। हालांकि ये कॉइन्स ऐसे हैं जो डंप के बिना भी काफ़ी ज़्यादा डाउन चल रहे हैं अगर हम 2022 की यहाँ पे बात करें तो 2022 के हिसाब से काफ़ी सारे कॉइन्स हैं जिनकी हम बात करेंगे। तो ऑल्ट कॉइन्स की मैं स्पेसिफिकली यहाँ पे बात करने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं अपने चहते कॉइन मार्केट कैप पे। और ये कॉइन्स बाय द वे अब अगर आप लेना चाहें या इनमें अगर आप जो है आ, अपना बेसिकली एक एसआईपी तरीके से भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं या स्पेसिफिकली अगर इनमें आप जो है डिप बाय करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं फ्रॉम वॉल्ड। वॉल्ट के ऊपर मैंने पहले भी बात की है, एसआईपी फीचर अच्छा है और स्पेशली जो लोग लॉन्ग टर्म अक्यूमुलेट कर रहे हैं, टैक्स वगैरह वाला एंगल अगर आप देख लो तो vault definitely is something that you should consider, क्योंकि यहाँ पे अपन सिर्फ बाइंग कर रहे हैं लॉन्ग टर्म के लिए। डिप बाइंग भी ऑटो हो सकती है, एसआईपी भी सही है। इसमें पैसे भेजने का जहाँ तक लोगों को प्रॉब्लम था, पैसे आप किसी और एक्सचेंज पे खरीदो और यहाँ भेज दो, वजीर एक्स पे खरीदो यहाँ भेज दो, कॉइन डी सी एक्स पे खरीदो यहाँ भेज दो, क्योंकि यहाँ पे पोल्का डॉट पे तेरह परसेंट मिल रहा है। I know Binance वगैरह का एग्जाम्पल मत देना, बाइनेंस अलग है ये अलग है। बिटकॉइन पे लिटरली साढ़े सात परसेंट तक अवेलेबल है। सो ऐसे बहुत सारे अलग अलग कॉइन्स हैं जिन पे बहुत अच्छे A P R A P Y rates जो है यहाँ पे मिल रहे हैं। करंटली साढ़े सात नहीं, six point seven bitcoin and on and on. और मंथली भी इनके कुछ प्रोग्राम्स चलते हैं जिसमें काफ़ी बढ़ के रेट मिलता है। मैटिक में भी अच्छा यहाँ पे मिल रहा है, मेरा भी मैटिक यहाँ पे स्टेक्ड है या रैदर एफ डी करवा रखी है मैंने स्टेकिंग, और ये अलग है थोड़ा। लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट मिल जाएगा, ज़रूर चेकआउट करें। चलते हैं मुद्दे की बात पे। लास्ट नाइन्टी डेज़ के हिसाब से भी देखेंगे अपन और ईयर टू डेट भी हम यहाँ पे देखेंगे कि क्या यहाँ पे पॉसिबल एक अच्छा ऑल्ट कॉइन हो सकता है जिसकी तरफ हमें नज़र डालनी चाहिए। नाउ कर्व डाओ एक्चुअली अच्छा ऑल्ट कॉइन है, बट यहाँ पे जो कर्व का जो इकोसिस्टम है वो फैंटम, एवलांच ये सब की तरफ थोड़ा सा ज़्यादा चला गया है, तो कर्व पे मैं उतना एग्रेसिवली देख नहीं रहा हूँ। Kadena is one of those जहाँ पे नज़र मेरी है। कडेना के ऊपर फंडामेंटल एनालिसिस का वीडियो भी आएगा, but first coin of the day is Kadena. Kadena पे भी मेरी नज़र है। 45% ईयर टू डेट डाउन है, 90 90 डेज में जो है ये 45.79% डाउन चल रहा है पिछले तीन महीने में अगर अपन बात करें इसको तो। तो कडेना इज नंबर वन।
काफ़ी ओवरऑल जो अगर अपन बात करें इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस तो कडेना इज़ सपोज टू बी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस वाला पूरा का पूरा इकोसिस्टम। तो इसके ऊपर फंडामेंटल एनालिसिस में आपको काफ़ी सारी चीज़ें मैं और डिक्लेयर कर ही दूंगा, but this is one. Number two guys is Fantom. Fantom के ऊपर मैंने फंडामेंटल एनालिसिस भी किया है। फैंटम का आप लोगों को पता ही है रिसेंटली जो one of the main initial people जिसने फैंटम का पूरा डायरेक्शन क्या करो क्या नहीं करो वो सब तय करवाया था, ऑन्ड्रे, उसने यहाँ पे क्विट किया है। तो उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा हमें फैंटम में जो है डंप देखने को मिला। तो फैंटम मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा इकोसिस्टम प्रेजेंट करता है, डेफिनेटली डेफिनेटली समथिंग जिस पे मेरी नज़र बनी है। हालांकि वो जो लास्ट डंप आया था तब तब भी मेरी बाइंग थी हल्की सी, but I do want to buy more. So मैं वेट कर रहा हूँ कि थोड़ा सा मुझे डंप अगर और यहाँ पे मिल जाए तो मैं यहाँ पे पार्ट कुछ एंट्री ले सकता हूँ। नाउ पॉइंट इज़ ये सारे मीडियम टू लॉन्ग टर्म है गाइस, इसमें से एक भी शॉर्ट टर्म नहीं है। एंड ये मैं मैं बता रहा हूँ मैं क्या कर रहा हूँ, बाकी आप लोगों का डिसीजन आपके हाथ में है, आपको अपना रिसर्च ज़रूर करना है। यूट्यूबर जो कर रहा है नॉट नेसेसरीली सेम चीज़ आपको करनी चाहिए। मैं ऑल्ट कॉइन्स ले रहा हूँ क्योंकि मैं वो रिस्क ले सकता हूँ ऑल्ट कॉइन्स की वॉलेटिलिटी का, पचास परसेंट साठ परसेंट अप डाउन का मैं रिस्क ले सकता हूँ। अगर आप नहीं ले सकते तो डेफिनेटली आपको यहाँ थोड़ा सा सोचना चाहिए कि आप क्या कर रहे हो। नंबर तीन पे अगर अपन बात करें तो सैंडबॉक्स पे भी मेरी नज़र है जो चालीस परसेंट डाउन है। काफ़ी इंटरेस्टिंग इकोसिस्टम है जिस पे सैंडबॉक्स यहाँ पे काम करना चाहता है एंड पॉलीगॉन भी यहाँ पे एक्सप्लोर किया जा रहा है। तो I think definitely definitely quite an interesting buy. Arweave is another one. Arweave में एक्चुअली अनफॉर्चुनेटली जितना मैंने पढ़ा है, मुझे क्रिप्टो जार्गन में नील ने लास्ट ईयर काफ़ी इसके बारे में पुश किया था, तो आरवीव में I am very sad to say कि मेरी उतनी बड़ी कोई पोजीशन कभी थी ही नहीं, और जब मुझे अच्छा प्रॉफिट मिला तो मैंने पूरा का पूरा निकाल लिया। तो Arweave is something that I will enter freshly, बाकी के तो फिर भी मेरे पास थोड़े थोड़े हैं। तो आरवीव इज अनदर वन जो मैं देख रहा हूँ, अगर मुझे अच्छा डील मिलता है। आरवीव मेरा फर्स्ट प्रायोरिटी नहीं है वन हंड्रेड परसेंट, मतलब फैंटम, मैटिक वो सब मेरे फर्स्ट प्रायोरिटी आते हैं। बिटकॉइन, इथीरियम अगर बड़ा डंप आता है तो Bitcoin, Ethereum are also going to be my first priority of course, वो तो पता ही है। तो वो एक एंगल यहाँ पे हो जाता है। तो Kadena number one, Fantom number two, Sandbox number three, Arweave number four. Moving on guys, और भी अच्छे अच्छे हैं बट मैं यहाँ पे अब हार्मनी की बात करूँगा। हार्मनी शार्डेड चेन पे चलता है, काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, इकोसिस्टम काफ़ी तेज़ी से हार्मनी का ग्रो हो रहा है। तो नंबर अगर अपन बात करें यहाँ पे हार्मनी के नंबर्स की, हार्मनी के जो वॉलेट एड्रेसेस हैं वो काफ़ी अच्छा चल रहे हैं, एज वेल एज हार्मनी के ऊपर का जो पूरा का पूरा जो ट्रांजैक्शन है, डेली ट्रांजैक्शंस वगैरह का इकोसिस्टम है वो भी अच्छा चल रहा है मेरे हिसाब से। So Harmony is another one that I am looking at. Number six guys is Solana. Now Solana को बहुत मार पड़ी है क्योंकि सोलाना यहाँ पे नेटवर्क में गड़बड़ होना, नेटवर्क डाउन होना काफ़ी ज़्यादा हुआ है, तो सोलाना यहाँ पे काफ़ी स्ट्रगल कर रहा है। हालांकि स्टिल आज के दिन में देखें तो भी अप है, वीकली में भी काफ़ी ज़्यादा अप है, बट अगर अपन साल के हिसाब से देखें और ऑल टाइम हाई के हिसाब से देखें तो काफ़ी डाउन है। बट अगेन आपको पता ही है, ऑल टाइम हाई देख लो और उसके बाद खरीद लो, वहाँ तक तो, तो जाएगा ही, ऐसा नहीं होता है। थोड़ा सा यहाँ पे डंप का वेट किया जाएगा। I don't think Solana में, बिकॉज सोलाना में I already hold a lot of Solana, तो इसकी वजह से सोलाना डज नॉट, मेरे लिए Solana does not make sense at this point with this price. अगर ये अंडर नाइन्टी डॉलर्स मुझे मिलता है तो I am definitely in for it, but I don't know, I am not sure about Solana yet, but this is definitely on मेरा watch list. Next moving on guys, यहाँ पे नंबर छः की तरफ बढ़ते हैं, या रादर सॉरी नंबर सात की तरफ बढ़ते हैं, जो कि होगा इंजन कॉइन। इंजन का मैंने मल्टीपल वीडियोस किए हैं फंडामेंटल्स के। इंजन डेफिनेटली समथिंग जो thirty three and half percent down है साल में, इस पर भी मेरी नज़र अच्छे से बनी हुई है। कंपैरेटिवली थोड़ा स्लो कर रहा है बाकी की चीज़ों से इन टर्म्स ऑफ डेवलपमेंट, उनके इकोसिस्टम के ऊपर हो रही डेवलपमेंट के uh, उसमें रिलेटेड। एंड यहाँ पे प्रॉब्लम ये आता है कि इथीरियम चेन की बात आती है जो कि काफ़ी एक्सपेंसिव है, इसलिए थोड़ा सा ग्रोथ जो इथीरियम के ऊपर के कॉइन्स हैं उन पर कम है, but with time and I think also Ethereum जो नया आएगा उसमें यहाँ पे थोड़ा सा हमें एक चेंज, एक पोटेंशियल पॉजिटिव देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट गाइज मैटिक की बात करते हैं। Matic is thirty three point five percent down. Matic का मेरा पोजीशन थोड़ा बड़ा है, बट मैं मैटिक और ऐड यहाँ पे करना चाहता हूँ। मैटिक का भी प्रॉब्लम ऐसा हुआ है कि नेटवर्क डाउन रहा है, क्योंकि बहुत सारे यूजर्स, बहुत सारी चीज़ें एकदम से होने लगी, इन लोगों को एक्सपेक्टेड नहीं था एंड ये लोग तैयार नहीं थे। यहाँ पे मैटिक काफ़ी टाइम डाउन रहा है। मैंने ही बहुत <laughs> गाली निकाली है Twitter पे, आप नोटिस करोगे मेरे खुद के जो चेन की वजह से, ब्रिज की वजह से यहाँ पे मेरे कुछ मैटिक थे जो कितने दिन अटके रहे हैं। क्यों? क्योंकि इन लोगों का नेटवर्क ही डाउन था, इनका ब्रिज यहाँ पे डाउन था। तो ओवरऑल ये सब एक्सपीरियंस की वजह से मैटिक ने काफ़ी जो है मार खाई है यहाँ पे। तो Matic is also I think potential है, इनको बहुत काम करने की ज़रूरत है, but as I said potential है, तो आगे जाके देखते हैं कि मैटिक जो है कैसा यहाँ पे काम करता है। लास्ट आई थिंक मैं आप लोगों को जो है एक बोनस जो है कॉइन यहाँ पे अगर बताऊँ जिस पे मेरी नज़र है, वो एक्चुअली एक नहीं टेक्निकली दो हैं। एक है चेन लिंक जो 16% डाउन है। I think Chainlink is very very important to a lot of crypto projects. दूसरा इस गाइस डिसेंट्रलैंड। डिसेंट्रलैंड में काफ़ी कुछ हो रहा है अभी, आप देखो तो fashion fashion week, ramp shows वगैरह वाले एंगल से डिसेंट्रलैंड में काफ़ी सारी चीज़ें हो रही हैं और काफ़ी सारी चीज़ें आने वाले टाइम में होंगी। I do think Decentral has a Decentraland has a lot of potential. Decentraland में क्या चीज़ का प्रॉब्लम आएगा, लैंड बायर्स और वो सब, बिकॉज इतना एक्सपेंसिव है तो यहाँ पे लैंड बायर्स वगैरह हमें ज़्यादा नहीं देखने को मिलेंगे, बट ऐसे लोग ज़रूर देखने को मिलेंगे जो यहाँ पे टपक जाते हैं, थोड़ा घूम फिर लेते हैं मेटावर्स में, एक दो जगह के शोज़ देख लेते हैं, कुछ इवेंट हो रहा है मेटावर्स में तो वो देख लिया। तो Decentraland I think is going to be a very interesting thing for 2022 in general. तो ये कुछ कॉइन्स हैं जिन पे आप सोच लो कि अप्रैल के महीने में भी मेरी नज़र रहेगी। यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा करके अगर अक्यूमुलेट कर सका तो ज़रूर यहाँ पे करूँगा, but again I will wait for big dumps 100%। तो इन चीज़ों पे मैं अभी नज़र गड़ाए हूँ। डू लेट मी नो इनमें से आपके वॉच लिस्ट में कौन से कॉइन्स हैं, कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। एंड मैं आप लोगों को मिलूंगा गाइज अगले वीडियो में। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। एज ऑलवेज अगर इस वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिला है तो लाइक बटन पे मुक्का मारें और सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल पे। This is Shivam signing off. मिलते हैं गाइज अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।